फ्रेंड्स, जब भी गर्मियाँ शुरू होती हैं तो हम तरह तरह के अचार बनाने लगते हैं। तो आज हम बनाएंगे mirchi ka achar। आपको mirchi ka achar पसंद है तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। ये अचार बनाते समय हम कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स का ध्यान रखेंगे जिससे अचार दो साल तक भी ख़राब नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ एक किलो मिर्च का अचार डाल रही हूँ और बिल्कुल साफ़ सुथरी धोकर मैंने ले ली है। और जिनका कलर ऐसे ख़राब हो रखा है उन मिर्च को हम साइड में निकाल देंगे और डंठल को हम अचार में बिल्कुल नहीं डालेंगे। और मिर्च को कुछ इस तरीके से बीच में से काटते हुए मैं एक मिर्च के यहाँ चार टुकड़े कर ले रही हूँ। जितने चाहें छोटे या बड़े टुकड़े इसके रख सकते हैं। यहाँ मैंने मीडियम साइज़ की मिर्च ली है। इनसे जो पतली वाली आती हैं वो बहुत ज़्यादा तीखी होती हैं और जो मोटी वाली आती हैं वो थोड़ा कम तीखी होती हैं। तो मैंने ऐसे सारी मिर्च को काट लिया है और अब इनमें क्या थोड़े थोड़े से बीज रह रहे हैं तो इनको हम निकाल देंगे। तो इस तरीके से मैंने इनके सारे बीज हैं वो निकाल दिए हैं। और अब इसमें हम नींबू का रस ऐड करेंगे। नींबू का रस है वो प्रिजर्वेटिव्स का काम करता है और अचार लंबे समय तक ख़राब नहीं होता है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी और दो चम्मच इसमें नमक डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसे लगभग चौबीस घंटे तक ढककर रखेंगे, लेकिन बीच-बीच में इसे हम चलाते रहेंगे। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिर्च को हम ढककर रख देते हैं और इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाले के लिए मैंने साठ ग्राम पीली और काली सरसों ली है और तीस ग्राम मेथी और तीस ग्राम ही सौंफ ली है। तो राई को हम पूरा पीस लेंगे और सौंफ की दो चम्मच और मेथी की एक चम्मच इसमें डालेंगे ताकि अच्छा सा फ्लेवर आ सके। तो मसालों को हम दरदरा पीस लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से इन्हें दरदरा ही रखेंगे कि मसालों को हमें या तो धूप में रखकर काम में लेना है या फिर इन्हें पंद्रह से बीस सेकंड के लिए हल्का सा सेक लेना है। तो चौबीस घंटे बाद मिर्च देखिए कितनी सॉफ्ट हो गई है। तो इसमें हम डालेंगे पिसा हुआ मसाला, मेथी, सौंफ, दो से तीन चम्मच है कलौंजी और एक चम्मच हम इसमें लाल मिर्च डालेंगे और दो पिंच के करीब इसमें हींग डालेंगे और इन्हें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच के करीब तेल और तेल मैंने गरम करके इसको ठंडा करके लिया है और जहाँ तक हो सके आप इसमें सरसों का तेल ही डालिएगा। तो तेल डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इससे ये होगा कि मसाले इसके चारों तरफ अच्छे से कोट हो जाएंगे। तो देखिए मिर्च के चारों तरफ मसाले अच्छे से कोट हो गए हैं और मिर्च है वो चौबीस घंटे रखने के बाद बिल्कुल नरम हो गई है। और इस स्टेज में हमारा अचार लगभग लगभग तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे स्टोर करेंगे।
और स्टोर करने के लिए या तो आप कांच का या प्लास्टिक का या चीनी मिट्टी का कोई भी बर्तन ले सकते हो, लेकिन वो बर्तन बिल्कुल साफ़ सुथरा और सूखा होना चाहिए। तो अचार को मैंने डिब्बे में डाल दिया है और अब हम इसमें दो चम्मच और तेल का ऐड करेंगे। मिर्च के अचार में हमें बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मिर्च का हमारा टेस्टी टेस्टी चटपटा तीखा अचार बनकर तैयार है और एक से दो दिन में ही आप इस अचार को खा सकते हैं, क्योंकि हमने इसे पहले ही 24 घंटे रख दिया था, जिससे मिर्च है वो लगभग लगभग गल चुकी है। फ्रेंड्स, आप इस तरीके से अचार बनाएंगे तो अचार ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये ख़राब बिल्कुल नहीं होगा। तो आप कब बना रहे हैं कमेंट ज़रूर कीजिए।